हेलो दोस्तों, आप सभी को फिर से और एक house plan में स्वागत करते हैं। हम पहले से ड्राइंग को कंप्लीट करके रखे हैं, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप अगर हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचने के लिए। इसी तरह का हम house plan daily upload करते हैं, इसीलिए आपको कोई भी क्वेश्चन रहेगा या तो कोई house plan चाहिए तो कमेंट सेक्शन में मेरा नंबर है, आप मेरे साथ संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप के ज़रिए। ओके, तो देखिए फ्रेंड्स, जब यहाँ से आपका मेन एंट्री है, ये टोटल आपका जगह है। ओके, तो ये जगह जो है हम बताएंगे। तो देखिए यहाँ से आपका एंट्री हो रहा है, ये आपका मेन डोर है। डोर होने के बाद यहाँ पर देखिए इसका जो चौड़ाई है वो सात फीट पाँच इंच है। यहाँ पर एक वरांदा है, वरांदा वरांदा के साइड में आपको एक सीढ़ी स्टेयर जो भी बोल सकते हैं वो आप देख सकते हैं। इसका टोटल टोटल जो चौड़ाई है वो है सात फीट पाँच इंच और जो लंबाई है यहाँ से लेके यहाँ तक वो दस फीट जीरो इंच है। उसके बाद देखिए यहाँ पर और एक डोर है। यहाँ पर आपको एक लिविंग रूम, वेटिंग रूम जो भी है, एक छोटा सा एक रूम है जिसका साइज है बारह फीट जीरो इंच बाई बारह फीट जीरो इंच। आप बड़ा भी बोल सकते हैं, छोटा भी बोल सकते हैं आपके हिसाब से। तो ये उतना भी छोटा नहीं है, बड़ा ही है। उसके बाद देखिए यहाँ से उसके बाद यहाँ पर और एक डोर है। डोर होने के बाद यहाँ पर आपका एक हॉल देखने को मिल जाएगा। ये आप आपका हिसाब से इसको यूज कर सकते हैं, चाहे तो इसको डाइनिंग हॉल का हिसाब से भी यूज कर सकते हैं। तो ये डाइनिंग हॉल है। देखिए यहाँ पर इसका जो चौड़ाई है वो है दस फीट जीरो इंच। यहाँ से लेके यहाँ तक जो है दस फुट जीरो इंच से ज़्यादा जगह है, तब पर भी हम दस फुट बाई दस फुट रखे हैं। ओके, उसके बाद यहाँ पर आपको एक किचन मिल जाएगा। किचन का जो साइज़ है वो आठ फीट जीरो इंच है चौड़ाई, लंबाई जो है आठ फीट जीरो इंच है। उसके बाद आप जब चलाएंगे इधर इस साइड में आपको एक latrine bathroom, common latrine bathroom देखने को मिल जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पर और एक डोर लगा के अटैच भी कर सकते हैं ये बेडरूम के साथ। तो देखिए ये कॉमन लेटरिन बाथरूम है जिसका साइज है नौ फीट जीरो इंच, चौड़ाई है चार फीट जीरो इंच, काफ़ी बड़ा है। उसके बाद में यहाँ पर एक बेडरूम है। बेडरूम का साइज जो है बारह फीट जीरो इंच इधर से और यहाँ से है बारह फीट पाँच इंच, बारह फीट पाँच इंच। उसके बाद चला जाएंगे यहाँ पर ये रूम जो है बेडरूम है। ये बेडरूम का जो साइज है बारह फीट जीरो इंच, लंबाई जो है चौदह फीट जीरो इंच है। उसके साथ में अटैच एक लेटरिन प्लस बाथरूम है। इसका चौड़ाई है चार फीट और इसका लंबाई जो है आठ फीट जीरो इंच। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक जो है इसका जो चौड़ाई है वह है छब्बीस फीट जीरो इंच और यहाँ से लेके यहाँ तक जो है चालीस फीट जीरो इंच। तो ये जो जगह है वो आपका छब्बीस फीट बाई चालीस फीट के ऊपर, टोटल हज़ार चालीस स्क्वायर फीट के ऊपर यह house plan है। ओके, देखिए फ्रेंड्स, और एक चीज़ है, इसका कहाँ कहाँ कलम होगा या पिलर होगा वह हम आपको हाईलाइट कर रहा हूँ, आप ध्यान से इसको देखें। ये जगह में आपका कलम होगा, कलम बोली या पिलर जो भी आप बोल सकते हैं। तो देखिए ये तो ये थोड़ा बड़ा जगह है, इसीलिए यहाँ पर हम प्रोवाइड करेंगे थोड़ा ज़्यादा कलम। ओके, तो इस साइड में हम कलम प्रोवाइड कर रहे हैं एक दो तीन चार पाँच ठो कलम। ज़्यादा दूरी में अगर करेंगे तो वो घर के लिए कमज़ोरी होता है। जितना हो सकता है बाजू बाजू देने से ठीक है, दस से बारह फुट का अंतर देना चाहिए। और देखिए यहाँ पर एक कलम होगा, यहाँ पर एक कलम होगा, यहाँ पर एक कलम होगा। ओके, ये रनिंग वॉल है तो यहाँ पर कलम यहाँ पर नहीं देने से भी चलेगा, देने से अच्छा है। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक कलम होगा, यहाँ पर भी एक कलम होगा, यहाँ पर एक कलम होगा, यहाँ पर भी एक कलम होगा, यहाँ पर एक कलम होगा। ओके, और नहीं देने से चलेगा। तो कलम जो है, कलम का साइज या पिलर का साइज, आप पिलर भी बोल सकते हैं, कलम भी बोल सकते हैं। कलम का जो साइज है वो आप यहाँ पर हम दस बाई दस रख रहे हैं, इसीलिए कि वॉल जो है भीतर बाहर सबका पाँच इंच है। आप चाहे तो दस इंच भी वॉल रख सकते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर दस बाई दस रख रहे हैं। इससे अगर ज़्यादा बड़ा करेंगे तो भीतर में जो है वो आपको वॉल का भीतर में, ये वॉल है, वॉल का भीतर में इस तरह से आपको दिखाई देता है। ज़्यादा बड़ा करने से, ज़्यादा बड़ा करने से ज़्यादा बड़ा दिखाई देगा, इसीलिए हम छोटा रख रहे हैं। ओके, तो देख सकते हैं हम, हम आपको दिखा रहे हैं किस तरह से दिखता है फ्रेंड, इस तरह से दिखता है, तो इसीलिए हम इसको थोड़ा छोटा रख रहे हैं। ओके, तो देखिए जो भी विंडो है, विंडो जगह हम हाईलाइट कर रहा हूँ, आप ध्यान से देख लीजिए। वेंटिलेटर होगा यहाँ पर, ये किचन होगा, किचन के लिए विंडो है, इस साइड में भी रख रहा हूँ। यहाँ पर हॉल है, हॉल के लिए भी रख रहा हूँ। यहाँ पर लिविंग रूम है, लिविंग रूम के लिए भी रख रहा हूँ। और ये वाला जो बेडरूम है, ये बेडरूम का इधर रख रहा हूँ। आप चाहे तो सीढ़ी के नीचे ये रूम का विंडो रख सकते हैं। ओके, बरामदा में आप चाहे तो खाली बरामदा भी बना सकते हैं। पाँच, पाँच से छः फुट हाइट कर दिए, सात फुट हाइट कर दिए, उसके बाद जो है ग्रिल लगा दिए, तो आराम से यहाँ पर भी आप रख सकते हैं। ओके, तो वॉल सबको हम थोड़ा हाईलाइट कर रहा हूँ, आप ध्यान से देखें। अगर फ्रेंड्स आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह का house plan पाने के लिए। आ, और एक चीज़ है फ्रेंड्स, आप जहीं से भी देख रहे हैं, आप कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। और आपको कोई भी और भी house plan चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें हमें। और आ, इसी तरह का house plan पाने के लिए डेली विजिट कर सकते हैं हमारे चैनल में। और एक चीज़ बोल रहे थे फ्रेंड्स, आप अगर ये वाला लेटरिन बाथरूम का अगर डोर ये रूम के साथ अटैच कर सकते हैं, करना चाहते हैं तो यहाँ पर भी आप बना सकते हैं। ओके, तो देखिए हम यहाँ पर हाईलाइट कर रहा हूँ वॉल सबको। और एक चीज़ है फ्रेंड्स, वॉल जो है अगर आप चाहते हैं कि हम वॉल सबको हम 10 इंच रखेंगे तो 10 इंच रख सकते हैं, कुछ भी दिक्कत नहीं है। रूम थोड़ा छोटा हो जाएगा। अगर बोलेंगे नहीं हम थोड़ा जगह बड़ा करेंगे तो कुछ नहीं, ये पाँच इंच ही है, पाँच इंची पाँच इंची दस इंच, यहाँ पर एक फुट चला गया। बारह इंच में एक फुट होता है लेकिन लगभग चला जाएगा उतना प्लास्टर होने के बाद। तो ये एक फुट इधर एक फुट, मतलब पाँच इंची पाँच इंची दस इंची पंद्रह इंची बीस इंची, ओके। चौबीस, बारह इंच में एक फुट होता है, चौ, चौबीस फीट, चौबीस इंच में आपका दो फुट चला जाएगा। और, और थोड़ा अगर बढ़ेगा तो पाँच इंची करके अगर बढ़ाएंगे वाल सबको, जो मतलब पाँच इंच है दस इंच करेंगे तो दस इंच, मान लीजिए एक फुट चला गया, फिर यहाँ एक फुट, इधर एक फुट, एक फुट, ये दो फुट में काम बन रहा था वो चार फुट चला जाएगा टोटल। ओके, मतलब ये एक फुट, दो फुट, तीन फुट, चार फुट। अगर बोलेंगे नहीं बाहर का सिर्फ हम वॉल दस इंच करेंगे तो ठीक है, एक एक दो फुट जाएगा, और भीतर का सब पाँच इंच है तो एक फुट जाएगा, तो टोटल तीन फुट में हो जाएगा आपका। ओके, तो आशा करता हूँ आपको हम समझ, समझ, समझाने सके हैं, और कुछ भी डाउट रहेगा तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं और एक house plan में।